राम राम जी कैसे हो आप सब का अपना यूटूब चैनल सशीव लोक्स में आप सबका स्वागत है उमीद है आप अपने घरों में स्वस्थ होंगे मस्त होंगे तंदरोस्त होंगे और खुस होंगे और आज मैं आपके लिए ले के आई हूँ एक छोटी सी कहानी किसी गाम में जो एक रमो नाम का आदमी रहा था और वो जो है डंगर चरावे था मतलब अडोस के सबके कठे करके रोज जंगल में गणाई रेवड था उसके धोरे सबके कठे हो रहे थे जानवर तो एक दिन जो है वो जंगल में सारे जानवर आने छोड़ कै और किसी पेड़ की छाव के निचर सो जाए उसकी आँख लग जाए तो रेवड में तो जो है गाए, भैस, बकरी, उकरी सारे थे सारे जानवर थे तो पेड़ के निच्चे लग गयी उसकी आँख और वो गाए जो एक गाए थी और वो जो है चरती-चरती जो है, जंगल के बीचे में पोचगी वो जंगल दूर लिकड़ी गी जंगल के बीचे में पोचगी अब एक ली लिकड़ी आगे ने तो उसने लग रही थी प्यास गाए ने अब गाए की प्यासी मर्ती वो जो बोल रही थी बाबा कर रही थी उसकी आवाज सुनके और सेर भी कही नजदी की था तो उसकी आवाज सुनके सेर भी सुंगता सुंगता उसकी गंदने और वो भी उसके दोराज है सेर जो गाए के और तो गाए भी भाज़े खूब और सेर भी भाज़े गाए नो जाने मैं भाज़े के जान बचा लिए और सेर नो जाने अक मैं भाज़े के जान ले लिए तो द जू से हैता। जंगल में और नदी थी、 तो नदी में पानी था कम और दल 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 थी जादा, तो गाई को देखिया? जकेना दिखिया? जड़ गाई भी लगुनकर भ Coachya इस दलदल में भड़गी हैं दलदल धी ज़्यादा अब गाय तो बढ़गी अब गाय ने तो थोड़ी बहुत कि कोशिष करें तो उतनी युद दलदल में दस ज्याएं अब जैसे गाय कुद्दी दलदल में जानवाचानी थी तो सेर ने उसकी जान लेनी थी अब पीछे-प दल दल का तो यह हुए बैए चैक कोई कुद जाओ जो तो जाओ लेकिन लिखड़े हैं नहीं जाओ जितने लिखड़न की कोशिश करोगे दल दल मा तो उतने फस्ते जाओगे अब तो गाए पूरी कोशिश लगा रही है अग भई मैं लिखड़ जाओं और शेर भी पूरे अ जान बचाने के लिए जो तू दल्दल में कुद गी और तो गाय बोली अग जंगल के राजा मने तो अपनी जान बचानी थी जो मन सही लगया मनों वो कर दिया लेकिन आप क्यों कुद दे आप तो राज जाओ मैं ना मिलती तो कोई और मिल जाता आपने तो पेट भरनी किता ह तो आप क्यों कुद दे दल दल में और आप खुद गया तो बचालो जान आप तो जंगल के राज जाओ बचालो जान अपनी तो कोशी स्पूरी कर रहे लिकड कोई से भी ना पारे तो गाय बोली शेर ते अग तेरा कोई मालिक है तो शेर बोली आप मेरा मालिक कोण होगा म मैं तो खुद जंगल का राज जाओं मैं तो खुद जंगल का बादिशा हूं मेरा कुण मालिक हो सक है तो गाय बोली अक मूरक सेर मेरा तो मालिक है और मैंने तो अपना मालिकी बुलाया आवाज देखे और देखे मेरा मालिक आवेगा और मैंने तो बचा ले जाओगा तो त ऊस्णनी के नहीं के साफ्टेlevant कि यह सम्झाना चारी थी अक मालिक होना जरूरी के तो गाय ने डों आपनी चर्दंटक वो डूब शुकी थी कठी दलदल में घृब की करती दसके तो गाये जो अथ Girls सब्सक्राइब च्राइब गलं लाइब अ तो म मлек उपर खमंदी जो अब आफ मैरा कौन मालीक है मेरा कौन बाधिषा मैं खुद बाधिषा हूं मैं खुद माली कूँ तो बिना माली के वह दूब घया दलदल में फस गया तो हम कोई स्क्षाइब अपने जान प्यारी ए उनने ना बचाय ऑप यार न सेंगो तो फोई सिशेर दे रही है कि अपना मालिक होना जरूरी है फिर जेलर मालिक के कुछ नहीं है सेल ने जो वोर नाकू दिता तो उसकी जान बच benefited से उसने तो गाई ना मिलती, कोई और मिल जाता, पना उसका पेट भरन ने कीता ही, मिल जाता, और यहां यह भी से बताया गया, आई भे गई, दुसमन तो जै छोटा हो, चै बड़ा हो, खत्रा उतना इतना है, दुसमन आज छोटा है, तो कल वो बड़ा भी होगा, दुसमन त्यार होन लग रहा है तो दुसमन तो जो है छोटा भी इतना खतरनाक है और बड़ा भी इतना खतरनाक है तो ये थी छोटी सी कहानी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक, सेर, सस्क्राइब करिएगा जैमा दादी